जहाँ तक यूनिफॉर्म सिविल कोड की बात है तो एक कंसल्टेटिव प्रोसेस होना चाहिए, उस पर एक सार्थक बहस होनी चाहिए। जहाँ चुनाव है वहाँ पे यूसीसी भारतीय जनता पार्टी निकाल के ले आती है। ये एक polarization का हथकंडा नहीं। हाँ, अगर इस पे सार्थकता से बहस हो, इस पे एक कंसल्टेटिव प्रोसेस अपनाया जाए तो इसके अच्छे परिणाम आ सकते हैं। पर भाजपा इसको पॉलिटिक्स ऑफ polarization के लिए प्रयोग करती है। जिस राज्य में चुनाव है वहाँ यूसीसी का ढोल पीटना चालू हो जाता है। जैसे ही चुनाव संपन्न होते हैं यूसीसी उस राज्य से ख़त्म हो जाती है। तो इस तरह की बातें लोगों में यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में नकारात्मक संदेश देती है। अगर कंसल्टेटिव प्रोसेस के द्वारा एक सार्थक पहल की जाती है और उसमें डिस्कशन होता है तो उसे आगे बढ़ाया जा सकता है। पर सिर्फ polarization के लिए यूसीसी की बात करती है जो भारतीय जनता पार्टी। हिमाचल में चुनाव हुआ, यूसीसी बात हुई, उत्तराखंड में यूसीसी, यूपी में यूसीसी, बिहार में यूसीसी, कर्नाटक में यूसीसी, और जैसे ही चुनाव संपन्न होते हैं वहाँ से यूसीसी खत्म हो जाती है, यूसीसी पर सारी बहस थम जाती है। तो कंसल्टेटिव प्रोसेस के द्वारा एक सार्थक पहल की जाए तो उस पर आगे बात की जा सकती है।